और अब मौसम को लेकर खबर। राजधानी में देर रात से तेज हवा और गरज चमक के साथ बूंदाबांदी भी लखनऊ व आसपास के जिलों में आंधी के साथ बरसात हुई है। एकाएक एक बदले मौसम से मैदानी क्षेत्रों में भी ठंडक बढ़ी है। मैनपुरी समेत कई जिलों में ओलावृष्टि की भी सूचना है। आज भी मौसम में बादलों की आवाजाही जारी रहेगी। मध्य और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कई जिलों में गरज चमक के साथ बारिश की संभावना है। और राजधानी दिल्ली के शंभू और टीकरी बार्डर पर किसान आंदोलन के चलते लोगों की दिक्कतें और भी बढ़ गई हैं। वहीं किसानों ने मोहाली में टोल प्लाजा फ्री कराई, जिससे लाखों का नुकसान हुआ है। इस बीच पंजाब हरियाणा सीमा पर चल रहे किसानों के आंदोलन को लेकर मंगलवार को पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में सुनवाई हुई। इस दौरान हाईकोर्ट ने साफ तौर पर कहा है कि मोटर व्हीकल एक्ट के मुताबिक हाईवे पर ट्रैक्टर ट्रॉली का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है। हाईकोर्ट ने कहा कि किसान बस या अन्य साधनों से भी दिल्ली जा सकते हैं। हालांकि हाईकोर्ट ने बॉर्डर बंद कर किसानों को रोकने की याचिका खारिज कर दी है। हाईकोर्ट ने मामले की सुनवाई अगले हफ्ते के लिए टाल दी है।
हरियाणा और पंजाब बॉर्डर पर किसानों का प्रदर्शन जारी है। इस बीच प्रदर्शनकारी किसान पंजाब हरियाणा सीमा पर शंभू बॉर्डर पर अवरुद्ध रोड को खोलने के लिए हाइड्रोलिक क्रेन और अर्थ मूवर सहित भारी मशीनरी लेकर पहुंचे। मंगलवार को किसान यूनियन ने तीन दिनों के लिए मोहाली जिले के सभी टोल प्लाजा पर कब्जा करते हुए फ्री कर दिया। साथ ही किसानों ने टोल प्लाजा पर ही अपना धरना भी शुरू कर दिया। सभी टोल प्लाजा को फ्री करने से रोजाना लगभग 50 लाख रुपयों का नुकसान होगा, क्योंकि प्रत्येक टोल प्लाजा को हर दिन लगभग 10 से 12 लाख रुपयों का राजस्व मिलता है। जनता विरोध कर रही है क्योंकि इस नुकसान की भरपाई बढ़े हुए शुल्कों के साथ आम जनता को ही करना पड़ती है।
ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕੋਈ ਮਾਫੀ ਮੂਫੀ ਨਾ ਕਰੇ, ਕੋਈ ਐਮਐਸਪੀ ਬੰਦਾ ਕਿਸਾਨ ਆਪ ਤੈਅ ਕਰਨ। ਛੋਟੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਇਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਬੜੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਇਹਦਾ।
जो ये टोल बंद कर रखा है, पर डे समथिंग 10 लाख के आसपास का लॉस हो रहा है। ये लॉस एनएचआई का है जो कि इकोनॉमी को गिरा रहा है हमारे।
किसान आंदोलन को देखते हुए दिल्ली के सिंघू बॉर्डर पर सुरक्षा व्यवस्था बढ़ा दी गई है। ड्रोन से मॉनिटरिंग की जा रही है।
किसान आंदोलन के चलते सिंघू बॉर्डर पर जो सुरक्षा व्यवस्था है वो और ज्यादा मजबूत कर दी गई है। मेरे ठीक पीछे अर्धसैनिक बलों की टुकड़ियां हैं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक तरीके से ड्रोन से भी मॉनिटरिंग हो रही है और ड्रोन से मॉनिटरिंग के साथ साथ यहाँ पर ये जो अर्धसैनिक बलों की टुकड़ियां हैं उनको प्रशिक्षण दिया जा रहा है। किसी भी तरह की कोई अप्रिय स्थिति यदि बनती है तो उस स्थिति में यहाँ पर अर्धसैनिक बलों के जवानों को तैयार किया जा रहा है।
किसानों के प्रदर्शन के कारण हरियाणा, पंजाब और दिल्ली की बॉर्डर बंद है, जिसके कारण लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। यहां तक कि किसानों का भी कहना है कि ये प्रदर्शन राजनीतिक है।
के परेशानियां।
पहले भी इनकी मांग पूरी नहीं हुई थी, अब भी पूरी नहीं होगी, क्योंकि ये गलत है। अगर जायज होते तो हो जाती।
ये सब है राजनीति है, कांग्रेस इसको फंडिंग कर रही है और कांग्रेस हो, केजरीवाल हो, इन्हें सबने चोरी करनी है। चोरी करने तो ही मोदी हटाना जरूरी है, इसलिए ये सारा ड्रामा है।
ये लोकल पब्लिक अपनी परेशान हो रही है और यहाँ कोई परेशान नहीं हो रहा।
आम आदमी के साथ ही तमाम ट्रक ड्राइवर भी आंदोलन की वजह से खासे परेशान हैं।
टीकरी बॉर्डर से पीछे खड़ा हूँ मैं इस टाइम, वो बॉर्डर बंद हो रखे हैं ये किसान आंदोलन की वजह से, और परेशानी हो रही है। कभी कभी इधर जाए कभी इधर घुमाए गाड़ी, बहुत ज्यादा तीन चार दिनों का ज्यादातर हरियाणा की लोड होती जी गाड़ी हमारी।
मैं टीकरी बॉर्डर पर करीब आठ दस दिन से खड़ा हूँ। ये जो आंदोलन है उसके चक्कर में मैं दस दिन से खड़े हूँ। यहाँ पे लाखों को नुकसान हो रहे हैं।
ये रोड घूम घूम के जा रहा है, ये टाइम लगता है, ये परेशानी है, रास्ता में बंद है इसलिए खड़े।
कितने ट्रक खड़े हैं यहाँ?
यहाँ तो काफी खड़े ट्रक, पूरे लाइन लगाए खड़े।
गौरतलब है कि सरकार ने प्रदर्शनकारी किसानों को प्रस्ताव दिया था कि अगर किसान क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन करते हैं और मक्का, कपास, उड़द और अरहर की खेती करते हैं तो सरकार इन चार फसलों पर गारंटी देगी कि अगले पांच सालों तक नेफेड और एनसीसीएफ के माध्यम से उनकी फसल को एमएसपी पर खरीदा जाएगा। हालांकि किसानों ने प्रस्ताव को अस्वीकार्य कर दिया है। अब किसान दिल्ली कूच की बात कह रहे हैं।